नमस्कार, रेसिपी इस विदानों में आपका स्वागत है, आज हम बहुत ही डिलीशिस सा रेसिपी आपके लिए लेके आए हैं, आज हम बनाने वाले हैं खीर, वो भी बिना मलाई का, बिना खोया का, बट इसका टेक्स्चर एक्टम क्रीमी और एक्टम मलाईदार होगा, और चावल का इस्तमाल किया है, तो हम ये चावल को अच्छे से पहले दोलेंगे, और उसके बाद हम इसे 10 मिनिट तल बिगोने छोड़ देंगे, जो चावल हमने यूज किया है, इसे अरवा चावल कहते हैं, बारिक सा छोटा सा रहता है, जो कि खीर के लिए ही स्पेशली यू तो सारा चावल को हमने दूद में डाल दिया है, उसके बाद हम दूद को चलाते हुए पकाएंगे, फ्लेम हम मेडियम टू हाइपर रखेंगे और इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे, तब तलक हम इसे पकाएंगे जब तलक चावल आदा पकना जाए, तकरीबन 8-10 मि चावल आदा पक चुका है, आप ऐसे प्रेस करके चेक कर सकते हैं, ये टाइम पे आप इसमें एककब दूद और आट कर दीजेगा, और ड्राइफ्रूट्स इसमें आड़ कर देंगे, तोड़ा सा चॉप ड्राइफ्रूट्स हमने बचा कर रखा है, और उसे हम गार्निशि के टाम यूज़ करेंगे, नेक्स हम इसमें चीनी आट कर देंगे, तो जितना चावल आट किया था उतना ही हमें चीनी का इस्तेमाल करना है, एक चोधाई कप चावल में हम एक चोधाई कप चीनी का इस्तेमाल करेंगे, चावल 50% अल्यटी पक चुका था, हम इसे और 7-8 मि तु को एक फंगा मदांः किया जया को पराइब। बनाक वाला जाना केशर गड़ा कियाएब। तो यह बन्हुना करें तो दोदा सवेवार्ग कर दया है दू हाला दूद कर दें पर इतना करें लाकिने न मेंद्यक्स तो ऍथर दा सकते हैं या झाल भी जाएब। तो भी घंटा भी रख दिया अधा गुंटा बी और भी क्रीमी बन जाता है लेकिन अपने तुरंध भी सफ्ट करेंग तो भी इसका टेस्ट कमाल का लगता है इसका टेक्सचर आप देख सकते है कितना कीमी है जब की हमने इसे तुरंध wiped है एंस में से थोड़ा चॉप ड्राइफ रूट्स के साथ गानिश कर देंगे और यह हो जुगा है कमाल का खीर रेडी आप पी रेसिपी को जरूर ट्राइ कीजिएगा इतना ज्यादा टेस्टी लगता है कि आपका दिल खुश हो जाएगा आप जिसे खिलाएंगे आपकी तारीफ कर करते नहीं धकेंगे और हाँ कॉमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी चैनल पे नए है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजेगा मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ तब तक आप अपना और अपनों का ख आयाल रकीगा थांक यू पर वच्चिं